सरकार के प्रकार। एक, लोकतंत्र। एक ऐसी सरकार की प्रणाली जहां नागरिक मतदान के माध्यम से शक्ति का प्रयोग करते हैं। लोकतंत्र में लोग अपने नेताओं का चयन करने और स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों के माध्यम से निर्णयों को प्रभावित करने की क्षमता रखते हैं। उदाहरणों में संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत और कई अन्य देश शामिल हैं। लोकतंत्र अक्सर व्यक्तिगत अधिकारों और स्वतंत्रता की सुरक्षा, कानून के समक्ष समानता और सरकारी शाखाओं के बीच शक्तियों के पृथक्करण पर जोर देता है। इसके अतिरिक्त, लोकतांत्रिक प्रणालियों में प्रत्यक्ष लोकतंत्र, प्रतिनिधि लोकतंत्र और भागीदारी लोकतंत्र जैसे विभिन्न रूप शामिल हो सकते हैं। दो, राजतंत्र। एक ऐसी सरकार का रूप जिसमें प्रमुखता पर एक सम्राट होता है। यह एक निरंकुश राजतंत्र हो सकता है, जहां सम्राट की असीमित शक्ति होती है, या एक संवैधानिक राजतंत्र, जहां सम्राट की शक्ति कानून द्वारा सीमित होती है। उदाहरणों में सऊदी अरब और यूनाइटेड किंगडम शामिल हैं। राजतंत्र वंशानुगत हो सकते हैं, जहां पद परिवार की रेखा से आगे बढ़ाया जाता है, या निर्वाचित हो सकते हैं, जहां सम्राट का चयन एक चयनित समूह द्वारा किया जाता है। ऐतिहासिक रूप से राजतंत्रों ने राष्ट्रों, संस्कृति और परंपराओं को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिकाएं निभाई हैं। आज कई संवैधानिक राजतंत्र समारोह की भूमिकाओं को लोकतांत्रिक प्रशासनिक संरचनाओं के साथ मिलाते हैं। तीन, अल्पतंत्र। एक ऐसी सरकार का रूप जिसमें शक्ति कुछ लोगों के पास होती है। ये लोग कुलीनता, संपत्ति, पारिवारिक संबंध, शिक्षा या कॉर्पोरेट, धार्मिक या सैन्य नियंत्रण द्वारा प्रतिष्ठित हो सकते हैं। उदाहरणों में रूस और चीन शामिल हैं। अल्पतंत्र अक्सर ऐसी समाजों में उत्पन्न होते हैं जहां आर्थिक असमानता उच्च होती है, जिससे शक्ति का अभिजात वर्ग के बीच संकेंद्रण होता है। ये संकेंद्रण सीमित राजनीतिक प्रतिस्पर्धा और सामान्य जनता के लिए कम प्रभाव का कारण बन सकता है। अल्पतंत्र विभिन्न रूप ले सकते हैं, जिसमें अभिजातशाही और धनशाही शामिल हैं, और अन्य राजनीतिक प्रणालियों के साथ सह अस्तित्व में हो सकते हैं। चार, तानाशाही। एक ऐसी सरकार का रूप जहां एक व्यक्ति या एक छोटा समूह बिना प्रभावी संवैधानिक सीमाओं के पूर्ण शक्ति का मालिक होता है। उदाहरणों में उत्तर कोरिया और बेलारूस शामिल हैं। तानाशाही अक्सर तख्तापलट, क्रांतियों या आपातकालीन स्थितियों के माध्यम से उत्पन्न होती हैं और उनकी सरकार को आवश्यक दक्षता या राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा के दावों के माध्यम से उचित ठहराया जा सकता है।
नागरिक स्वतंत्रताएँ और राजनीतिक स्वतंत्रताएँ आमतौर पर प्रतिबंधित होती हैं और असहमति अक्सर दबा दी जाती है। नेता या शासक समूह सेना, मीडिया और अन्य प्रमुख संस्थानों के नियंत्रण के माध्यम से शक्ति बनाए रखता है। पाँच। गणराज्य एक ऐसी सरकार का रूप जिसमें देश को एक सार्वजनिक मामला माना जाता है और राज्य का प्रमुख एक निर्वाचित या नामांकित राष्ट्रपति होता है, न कि सम्राट। उदाहरणों में संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस और ब्राजील शामिल हैं। एक गणराज्य में सरकार का अधिकार लोगों से प्राप्त होता है और कानून के शासन और अल्पसंख्यक अधिकारों की सुरक्षा पर जोर दिया जाता है। गणराज्य विभिन्न रूप ले सकते हैं, जिसमें संघीय और एकात्मक संरचनाएँ शामिल हैं, और शक्ति के दुरुपयोग को रोकने के लिए अक्सर जांच और संतुलन की प्रणाली की विशेषता होती है। गणराज्यवाद की अवधारणा नागरिक गुण और सार्वजनिक मामलों में सक्रिय भागीदारी को बढ़ावा देती है। छह। साम्यवाद एक राजनीतिक और आर्थिक विचारधारा का उद्देश्य एक वर्गहीन समाज की स्थापना करना है जहां उत्पादन के साधनों का सामूहिक स्वामित्व हो। उदाहरणों में क्यूबा और पूर्व सोवियत संघ शामिल हैं। साम्यवाद निजी संपत्ति को समाप्त करने और संसाधनों के समान वितरण को बढ़ावा देने का प्रयास करता है। यह एक केंद्रीकृत, नियोजित अर्थव्यवस्था का समर्थन करता है जहां राज्य उत्पादन, वितरण और खपत को नियंत्रित करता है, जबकि सैद्धांतिक साम्यवाद एक राज्यहीन, वर्गहीन समाज की कल्पना करता है। व्यवहार में साम्यवादी राज्यों ने अक्सर केंद्रीकृत प्राधिकरण और सीमित राजनीतिक स्वतंत्रताओं का प्रदर्शन किया है, जिससे विचारधारा की आलोचनाएँ और विभिन्न कार्यान्वयन उत्पन्न हुए हैं। सात। धर्मतंत्र एक ऐसी सरकार की प्रणाली जिसमें पुजारी भगवान या एक देवता के नाम पर शासन करते हैं। एक उदाहरण ईरान है। एक धर्मतंत्र में धार्मिक नेताओं के पास राजनीतिक शक्ति होती है और धार्मिक कानून का उपयोग शासन के आधार के रूप में किया जाता है। धर्मतंत्र धर्म और उसकी व्याख्या पर निर्भर करते हुए व्यापक रूप से भिन्न हो सकते हैं। कुछ लोकतंत्र या राजतंत्र के तत्वों को मिलाते हैं। धर्मतांत्रिक शासन अक्सर जीवन के सामाजिक, सांस्कृतिक और कानूनी पहलुओं को प्रभावित करता है, जिसमें धार्मिक सिद्धांत नीतियों और सामाजिक मानदंडों को आकार देते हैं। ये शासन का रूप विविध या आधुनिक समाजों में धार्मिक और धर्मनिरपेक्ष हितों के बीच तनाव का कारण बन सकता है।
आठ, अराजकता, एक ऐसी समाज की स्थिति जिसमें सरकार या कानून नहीं होता है। कुछ राजनीतिक सिद्धांत एक राज्यविहीन समाज की वकालत करते हैं। अराजकता को पदानुक्रमिक प्राधिकरण और संरचित सरकार की अनुपस्थिति द्वारा विशेषता है, जो व्यक्तियों के बीच स्वैच्छिक सहयोग और पारस्परिक सहायता पर जोर देती है, जबकि अक्सर अराजकता को अराजकता और अव्यवस्था से जोड़ा जाता है। दार्शनिक अराजकता आत्मशासन, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और सामुदायिक आधारित निर्णय लेने को बढ़ावा देती है। अराजकतावादी विचारों ने विभिन्न सामाजिक आंदोलनों और राजनीतिक दर्शन को प्रभावित किया है, जो कट्टर लोकतंत्र, विकेंद्रीकरण और दमनकारी प्रणालियों के उन्मूलन की वकालत करते हैं। प्रत्येक प्रकार की सरकार की अपनी अनूठी संरचनाएँ और सिद्धांत होते हैं, जो एक समाज के संचालन और शक्ति के वितरण को प्रभावित करते हैं। इन विभिन्न प्रणालियों को समझना मानव द्वारा राजनीतिक शक्ति को संगठित और प्रबंधित करने के विविध तरीकों की जानकारी प्रदान करता है।